वैसे तो माँ को इतना बड़ा दर्जा दिया गया है कि बहुत ही बड़ा दर्जा कि यहाँ तक कि भगवान कृष्ण ने भी बोला, भगवान खुद भगवान कृष्ण, क्योंकि इस ब्रह्मांड में एक ही ऐसे हुए थे पैदा जिन्होंने बोला था कि मैं खुद भगवान, बाकी राम ने भी नहीं बोला, पैगंबर ने भी नहीं बोला, कृष्ण ने, कृष्ण, यीशु क्रिस्त ने भी नहीं बोला, किसी ने नहीं बोला कि मैं खुद भगवान हूँ। भगवान कृष्ण ने बोला मैं खुद भगवान हूँ। और भगवान कृष्ण ने खुद अपने मुंह से बोला धरती माँ को कि मैं तो फिर भी लोगों का हिसाब किताब उनके कर्मों से करता हूँ, लेकिन तू तो माँ है, माँ और तू धरती माँ है, तू तो पापियों को भी जगह देती है और अच्छे से अच्छे इंसान पुण्यवान को भी जगह देती है। तो पाप और पुण्य में भी फर्क नहीं करती है धरती माँ, क्योंकि माँ को कृष्ण ने भी ऊपर का दर्जा दिया है। और दूसरा कृष्ण ने यह कहा था कि माँ, हर माँ आदरणीय है, हर माँ, हर माँ आदरणीय है। वो नहीं देखा जाता उसका बेटा कौन है, लेकिन हर माँ आदरणीय है। और यहाँ तो मैं बात करने वाला हूँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की माँ है इसके लिए नहीं, वो खुद, वो खुद हीरा बा क्या है आप देखिए। उन्होंने एक गरीब घर में शादी हुई उनकी, उसके बाद उन्होंने दोनों बेटों को पाला, उनके भाई भी है मोदी जी के, वो अच्छे ऑफिसर हैं, अच्छे पोजीशन पे है। उनके बाद मोदी जी बोलते हैं कि शादी के बाद मैं हिमालय में जाऊंगा और तपस्या करूंगा, माँ तैयार है। मोदी जी बीवी को छोड़ देते हैं, माँ तैयार है। मोदी जी को बच्चे नहीं होते, माँ तैयार है। वो माँ संसार के बारे में भी सोचती है, समाज के बारे में भी सोचती है, और ऐसे माँ की वजह से ही मोदी जी जैसे लोग होते हैं। और, और माँ सब सेम होती है, माँ भी अपने बेटे के लिए सोचती है। हमारे माँ फिल्म बॉलीवुड में तो मदर इंडिया का रिकॉर्ड है, तो ऑफ कोर्स माँ पूरे विश्व की होती है। और वो माँ हीरा बा एक समय पे जब प्रधानमंत्री बन गया बेटा, तो भी कभी जीवन में उन्होंने इस बात का फायदा नहीं उठाया। और भगवान की इसी वजह से कृपा रही उनके ऊपर कि अभी फिलहाल कुछ 25 दिन पहले या कुछ मोदी जी मिलके गया और प-, अभी तक लास्ट तक उनको कार्डियक अरेस्ट आज सुबह हुआ है 3:30 बजे, लेकिन कुछ दिन पहले से ही वो हॉस्पिटल में एडमिट थे, लेकिन तब तक जब तक हॉस्पिटल में एडमिट नहीं हुए तब तक वो आराम से घर में चल फिर रहे थे। दिस इज वेरी, मतलब बहुत अच्छी बात है कि उनकी सेहत भगवान ने अच्छी रखी। और लास्ट अभी जो वोटिंग हुई इलेक्शन में, वो खुद वोटिंग करने गई थी। मतलब, मतलब एक अच्छी बात है इनके लिए कि मैं हंस रहा हूँ सॉरी, लेकिन मैं अच्छी बात है उनके लिए कि वो लास्ट तक अपने, अ, इस पे चल रही थी। और ये बहुत, अ, ज़रूरी है कि मैं तो चाहता हूँ हिंदुस्तान का नहीं पूरे दुनिया के हर एक बुढ़ापे में जो भी हो वो लास्ट तक ऐसे चलते रहे। ऐसे अपने माँ बाप को दुख में देखने का कुछ अच्छा नहीं लगता कोई फिजिकली, क्योंकि वो समय बहुत बुरा होता है। चलो वहाँ डिटेल में इस बारे में नहीं बात करूँगा, लेकिन हीरा बा आज सुबह साढ़े तीन बजे उनका निधन हो गया। हॉस्पिटल में उनका एडमिट किया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने खुद ये ट्वीट करके बताया, उसके बाद सारी न्यूज़ मीडिया में बताया। मैं इसीलिए मैं चाहता था कि आपको भी बताऊं, कुछ चीज़ें हैं जो उनके बारे में बतानी थी, जो मुझे पता है। बहुत सारी चीज़ें तो उनके बेटे को ही पता होगी या उनके करीब जानने वालों को भी पता होगी। मेरी भी एक समय इच्छा था कि मैं उनकी माँ को मिलूँ, तो वो तो हो नहीं पाई, लेकिन हाँ ये ज़रूर है, अहमदाबाद में रहते थे, गुजरात में, और बहुत अच्छे से रहते थे। तो मेरी ईश्वर चरण यही प्रार्थना है कि हीरा बा को ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे और उनके आदर्श में लोग ऐसे ही काम करते रहे, अपने बेटे को समाज कार्य में डाले और भगवान जैसे हीराबाई को स्वस्थ दिया है उन्होंने लास्ट तक, वैसे हर माता पिता को, उनका बेटा जो भी हो, लेकिन हर माता पिता को ऐसी सेहत दे। धन्यवाद।